नमस्कार दोस्तों, मैं naresh mahanand और फिर से एक बार आपका live show में स्वागत करता हूँ। और इस बार हम बात करेंगे दोस्तों धर्म के विषय में कि धर्म है क्या चीज़ और ये धर्म का मकसद क्या है, इस विषय में बात करेंगे आज हम। दोस्तों, आज भारत ही एक ऐसा देश है जो शुरू से लेकर के अभी तक धर्म के नाम से लड़ाई और झगड़े होते आए हैं। जैसे कि हमने देखा था हिंदू और पाकिस्तान यानी कि मुस्लिमों के बीच में लड़ाई और झगड़े हो रहे हैं। और भारत ही एक ऐसा देश है जहाँ धर्मनिरपेक्षता का हमें नियम मिला कि सभी धर्मों को समान रीति से इज्जत और मान सम्मान दिया जाए और सभी अपने अपने धर्म को माने और किसी का पक्षपात ना हो। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है। लेकिन अगर हम भारत के इतिहास को देखें तो धर्म के नाम से शुरू से लेकर अभी तक धर्म के नाम से लड़ाइयाँ हो रही हैं। दोस्तों, धर्म जो है एक फैशन है, एक पहिरावा है। जबकि लोग जब आपको देखते हैं कि ये किस धर्म का है तो आपको कैसे पहचानते हैं? आपके पहिरावा से। अगर आपने गिरू वस्त्र पहन रखा है तो ये अलग धर्म का है। अगर आपने श्वेत वस्त्र पहन रखा है तो ये जैन धर्म का है। और बहुत सारे धर्मों को ऐसे ही पहचाना जाता है। धर्म एक फैशन है, एक पहिरावा है। जब लोग आपको देखते हैं तो पता चलता है ये व्यक्ति किस धर्म का है। और जब बच्चा पैदा होता है किसी धर्म में तो वो किसी धर्म का व्यक्ति नहीं होता या किसी धर्म का मेंबर नहीं होता जब तक वो 18 वर्ष का नहीं हो जाता और स्व इच्छा अनुसार उस धर्म को ग्रहण नहीं करता, तब तक वो किसी धर्म का अनुयायी नहीं होता, क्योंकि बच्चा कभी किसी धर्म का अनुयायी नहीं हुआ है। लेकिन दोस्तों, आज पहरावा और फैशन में ही लोगों का ध्यान है। अगर कोई पंडित बनना चाहता है तो वो अपना बाल मुंडन करवाता है और चोटी रखता है। अगर कोई Christian बनना चाहता है तो वो बपतिस्मा लेता है और उसी प्रकार से कोई हिंदू बनना चाहता है तो पूजा पाठ करवाता है। इस प्रकार से बहुत सारे हमारे भारत देश में हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई और जैन, ये सभी प्रकार के धर्म हैं। मैं आपको बता दूँ कि धर्म क्या होता है। धर्म धर्मशास्त्र के अनुसार धर्म एक, एक ऐसा रास्ता है जो सच्चे ईश्वर के पास पहुंचाता है। धर्म धार्मिकता पैदा करता है, श्रद्धा पैदा करता है मनुष्य के में। धर्म आने वाले समय में मुश्किलों से लड़ने की ताकत देता है।
धर्म मनुष्य को निर्बल नहीं बल्कि बलवंत बनाता है और सच्चे ईश्वर की उपासना करना सिखाता है। धर्म शांति पैदा करता है, मेल मिलाप पैदा करता है। धर्म कभी किसी का बुरा नहीं चाहता। धर्म हर समय लोगों की चिंता करता है, लोगों को देता है, लोगों से लेता नहीं है। धर्म कभी भी बैर या झगड़ा या पक्षपात या किसी का बुरा नहीं चाहता। धर्म हर समय मिलाता है। धर्म आने वाले समय को दिखाता है। धर्म कभी बैर या विरोध या छुआछूत नहीं मानता और जो ईश्वर को मंजूर नहीं वो कभी भी धर्म नहीं करता, क्योंकि मनुष्य को ईश्वर की इच्छा पर चलना ही एक सच्चा धर्म माना गया है। असली धर्म वही है जो ईश्वर की ओर ले जाता है, जो जीना सिखाता है, जो आदर करना सिखाता है, जो मोक्ष और उद्धार की ओर ले जाता है, जो जीवन को सरल और सहज बनाता है। असली धर्म वही है जो सच्चे ईश्वर का मार्गदर्शन करना सिखाता है, लोगों को आपस में जोड़ता है और मृत्यु से बचाता है और समझ और बुद्धि और ज्ञान देता है और इस आत्मा को, जो जीव आत्मा है, उस जीव आत्मा को लेकर के परमात्मा से मिलाता है और जोड़ता है, ताकि इस आत्मा का मोक्ष और उद्धार हो सके। तो आज हमने धर्म के विषय में सीखा और इसी प्रकार से आप हमसे जुड़े रहें और धर्म के विषय में और सीखें और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, हमसे बातें करें, हमें ईमेल करें, हमें व्हाट्सएप करें। तो अधिक जानकारी के लिए हमें व्हाट्सएप करें। हमारा नंबर है nine zero zero nine eight three eight four two four और हमारा ईमेल आईडी नंबर है life show double seven six at the rate Gmail dot com. बस इतना ही कहकर आपसे अलविदा लेना चाहूँगा। नमस्कार, गुड बाय।